दोस्तो आजकल एक न्यूज बहुती ज्यादा सुनने में आ रही है कि आर भी आई ने पांच अजार से ज्यादा नौन-방किंग robić कम्पणि यूद्ध के लाइसंस केंसल कर दिये हैं यानि कि बैन कर दिये हैं यानि को यूटूब पर भी वीडियो मिल दाएंगी इसके बारे म कहीं भी देखो गई आज कल इसकी निवस्ट से ज्यादा चल रही है कि आर बिया इने 5000 से ज्यादा नोन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के लाइसेंस रद कर दिये यानि कि उनको बैंड कर दिया है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो यह नोन बैंकिं पर दिची में छोड़ कर चले जाएंगे तो आप कैसे जान पाएंगा कि आज इस वीडियो मैं आपके लिए यह जानकारी लेकर आता हूं अब इतक को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का बटन है उसे प्रेस करें और साती बेल आइकन के प्रेस्क्रेंग करें और वीडियो को शेर भी जरूर करें तो फ्रेंट सिदेर ही ना करते हुए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं जो ये न्यूज चल रही है ये वीडियो मन रही है आप यूटूब पर भी देखा होगा कि आर बिया इन्हें 5516 नोन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों के लाइसेंस उनको बेंकर दिया बिल्कुली बेंकर दिया अब उनसे लोन नहीं मिल पाएगा दोस्त क्या आप जानते हैं कोशिटेम बैंकिंग कंपनी है इनके बेन बन DM होने से आपको कोई नुकसान नहीं, कोई फाइदा है क्यों कि नोगल क्योंकि दो आपको लोब्ले के दोन मिलता ह्पीड्ण के दवार आपको ल॓न को फॉनonne के पाउने जो पांपनियों के लाइसेंस रद हुए है वह स्टोर पर महिल नहीं है। तो friends इनके license रद होने से आपको कोई भी फायदा नहीं है दोस्तों आज YouTube पर सबसे ज़्यादा वीडियो इसे के बारे में बन रही है लोग कह रहे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा फायदा हो गया है यह हो गया तो friends आपको इसमें कोई भी फायदा नहीं है और ना ही कोई नहीं है जिन नोन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों के लाइसेंस रद हुए हैं लोन मिलता है बड़े-बड़े बिजनिसमेन को शेर मार्किट वालों को यह नोन बैंकिंग फाइनस मीनी लोन प्रोवाइड नहीं करवाती हैं जैसे कि आम पब्लिक हो गई उनको यह कोई भी ल है तो फ्रेंट्स मुझे उम्मीद है कि आप समझ चुके होंगे कि इन नोन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों के लाइसेंस रद होने से आपको कोई भी फाइदा नहीं है यह और नहीं कोई नुक्सान है तो फ्रेंट्स आर्च की वीडियो में बस इतना है मुझे उमीद है क वीडियो में दीजानकारी आपके काम आएगी वीडियो आपके लिए बहुत ही यelphul रही होगी तो फ्रेंट्स वीडियो को एक प्यारा सा लाइक और चैनल को भी तक सब्स्राइब नहीं किया तो सब्स्राइब भी ज़रूर करें और वीडियो को शेयर भी जरूर करें